Hi guys, welcome back to my channel. तो मैं हूँ प्रीति गुप्ता और मेरे चैनल Priti creation में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज फिर हम वीडियो लेकर आए हैं weight loss का, पर आज इसमें एक हम ऐसी अनोखी चीज़ यूज़ करने वाले हैं जो आपने कभी सुनी नहीं होगी, जिससे weight loss होगा। दोस्तों, बहुत सारी ड्रिंक पीकर हम हमारा weight loss करते हैं, weight loss होता भी है, लेकिन मैं आपको बता दूं आज हम जो यूज़ करने वाले हैं उसमें हम यूज़ करने वाले हैं वो है मेहंदी का तेल। हाँ दोस्तों, आपने कई तेल देखे होंगे, विक्स देखी होगी जिनकी बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग खुशबू होती है और जिनको लगाने से पसीना आता है, और इन्हें लगाकर अगर आप ढक ले तो आप पसीने से तरबतर हो जाते हो, और अगर आपको पसीना तरबतर हो जाए तो ऑब्वियसली आपका weight loss होगा, चर्बी निकल आएगी। तो देखिए दोस्तों, ये पाँच रुपए की डब्बी आती है, आप मेहंदी की तेल की ले लीजिए। और दोस्तों मैं आपको एडवाइस दूंगी, अगर आपके पास ये घर पर हो तो यूज़ कर लीजिए, अदरवाइज़ आपके पास एक रुपये का नवरत्न तेल आप यूज़ कर सकते हो, वो ले लीजिए। इसमें कुछ ऐसी प्रॉपर्टीज़ होती है जो गर्मी पैदा करती है हमारे बदन में और आ, हमारे बदन में और पसीना पैदा करती है, और पसीना पैदा कर कर हमारे फैट को, belly fat को पूरी तरह से रिमूव करती है। दोस्तों ये जो रेमेडी है वो आप जांघ पर, पेट पर, हाथ पर, जहाँ जहाँ भी एक्स्ट्रा चर्बी है आप वहाँ पर लगाकर इसे, इस चर्बी को रिमूव कर सकते हो। सेकेंड इंग्रेडिएंट आप देख रहे हो विक्स वेपोरब। विक्स वेपोरब के फ़ायदे आप सभी जानते हैं, सर्दी खांसी जुकाम में हम यूज़ करते हैं, और weight loss में तो विक्स वेपोरब के आपने नुस्खे सुने ही होंगे। आप आप उसे हाथ में लगा के देख लीजिए, ऐसा जलन करेगा, ऐसा जलन करेगा और बहुत ज़्यादा पसीना ले आएगा। आप अपने गले में लगा लीजिए अगर सर्दी खांसी हो और ओढ़ कर सो जाएंगे तो बहुत ज़्यादा पसीना आ जाएगा। तो इसी प्रकार से हमें इस नुस्खे में weight loss में भी विक्स वेपोरब का यूज़ करना है। तो यहाँ पर भी हमें आधा चम्मच के करीब विक्स वेपोरब ले लेना है। दोस्तों आपको उतनी क्वांटिटी में बनाना है जितना आपको यूज़ करना है। कहने का मतलब ये है, इस नुस्खे को आप, ये नुस्खा बाहर से आपका फैट लूज़ करेगा। जो आप ड्रिंक लेते हो weight loss की, वो अंदर से आपके वेट वेट को लूज़ करता है, लेकिन ये नुस्खा बाहर से जो एक्स्ट्रा चर्बी आपको नज़र आ रही है वो रिमूव करेगा। कहने का मतलब अगर आपकी जांघें मोटी है, अगर आपके थाइस मोटी है, अगर आपके हिप्स मोटे हैं, अगर आपके हैंड मोटे हैं, तो वहाँ पर ये नुस्खे को आपको उपयोग करना है और आप मात्र पंद्रह दिन उपयोग करके देखेंगे और रिजल्ट हंड्रेड एंड वन परसेंट मिलेगा, ये मेरी गारंटी है। अनुभव आप मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा कमेंट बॉक्स में। ये प्रीति गुप्ता का चैनल है, Priti creation. दोस्तों अगर आप चाहते हो कि मेरे वीडियो आपको मिलते रहे तो आप मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को अभी लाइक कीजिए और ये वीडियो अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा, because ये हंड्रेड एंड वन परसेंट यूज़फुल होने वाला है। अभी तीसरा इंग्रेडिएंट हम जो ले रहे हैं दोस्तों वो है बेकिंग सोडा, आई मीन मीठा सोडा जो हम घर पर उपयोग करते हैं। आप सभी जानते हैं घर पर हम मीठा सोडा उपयोग करते हैं खमण बनाने में, ढोकला बनाने में, कई चीज़ें बनाने में हम यहाँ पर मीठे सोडे का उपयोग करते हैं। मीठे सोडे में कुछ ऐसी प्रॉपर्टीज़ होती है जो हमारा weight loss करती है। दोस्तों आप सभी ने सुना होगा कि पानी में सिर्फ मीठा सोडा मिला लो तो वो इनो की तरह बिल्कुल बन जाता है और आप उसे उसे भी पी लो तो आपकी गैस पास हो जाती है, आपका पेट साफ़ हो जाता है, टमी साफ़ हो जाती है। तो यहाँ पर हमने मीठे सोडे का भी उपयोग किया है। देखो ये हमारी रेमेडी बनकर रेडी है। दोस्तों इस रेमेडी पर एक लाइक बनता है और अगर आप चाहते हैं मेरा ब्यूटी पार्लर है उसके भी वीडियो आपको इस पर मिलते रहेंगे। तो आप अगर चाहते हैं कि आपको पार्लर के भी अनोखे अनोखे वीडियो मिलते रहे, घरेलू नुस्खे भी मिलते रहें, बीमारियों से रिलेटेड नुस्खे भी मिलते रहें, तो आप इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए। देखिए आपको जहाँ पर भी एक्स्ट्रा चर्बी है, मुझे कहीं जगह भी एक्स्ट्रा चर्बी नहीं है, मेरा वेट बढ़ गया था, मैंने लूज़ कर लिया है कई नुस्खे आजमा कर और मैंने अपने weight lose का वीडियो भी डाला है। देखिए इस प्रकार से आपको रात को सोते समय इसे अप्लाई कर लेना है अच्छे से, जहाँ जहाँ भी आपको चर्बी घटाना है, और बाद में आपने उसे एक किसी पॉलीथीन से अच्छे से कवर कर देना है। एटलीस्ट एक घंटे के लिए आप पॉलीथीन से कवर करें दोस्तों, क्योंकि पॉलीथीन से कवर करने के बाद इसमें पसीना आएगा और पसीना आएगा तो आपका फैट बर्फ़ की तरह पिघलेगा, आपकी चर्बी बर्फ़ की तरह पिघल जाएगी पूरी तरह से। आपकी पेट की चर्बी हो, चाहे जांघ की चर्बी हो, चाहे थाई की चर्बी हो, चाहे हिप्स की चर्बी हो, पूरी तरह से रिमूव हो जाएगी दोस्तों। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत उपयोगी होने वाला है। दोस्तों अगर आप चाहते हैं मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पे फॉलो करना तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगी। लाइव भी आती रहती हूँ मैं, तो इसीलिए अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस नुस्खे का अनुभव मेरे साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा। Thanks for watching friends, bye bye.